बीजेपी सूतरों के हवाले से सामने आई बड़ी खबर बीजेपी के कई सांसदों का टिकेट कटना तै कई सीटों पर बीजेपी कर रही है प्रत्याशी बदलने की तैयारी यूपी में बीजेपी के 20-25 सांसदों का टिकेट कट सकता है बीजेपी मिशन 2024 की तैयारियों में पूरे जोर शोर के साथ जुटी हुई है इस बार पार्टी यूपी की सभी 80 सीटों को जीतने का लक्ष रख रही है और इसी को लेकर पूरे प्रदेश में महा जन संपर्क अभियान चलाया जा रहा है इस जन संपर्क अभियान के तहट जनता को सरकार की उपलब्दिया गिनाई जा रही है साथ ही उन से फीडबैक लिए जा रहे हैं बता दे जन संपर्क अभियान को 30 जून तक खत्म करने का लक्ष रखा गया था मगर कुछ सांसदों की लापरवाई की वज़े से ये अभियान 18 जूलाई तक बढ़ा दिया गया है सूतरों के मताबिक पार्टी हाई कमान इस अभियान को गंभीरता से ना लेने वाले सांसदों से नाराज है अब ऐसे में कई सांसदों के टिकेट कटने का खत्रा भी मंडराने लगा है सूतरों के मताबिक कई पुराने सांसदों का टिकेट काट सकती है बीजेपी महाजन संपर्क अभियान में कई सांसदों की खुली है पोल फीडबाक में कई सांसदों के कामकाज पर उठे हैं सवाल बीजेपी के कई सांसद आयू सीमा के हो रहे हैं बाहर उम्र दराज सांसदों की जगा नई चहरों को मिल सकता है मौका दरसल बीजेपी इस बार केंदर में जीत की हैट्ट्रिक लगाने के लिए अपनी ओर से कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती यही वज़ा है कि पार्टी हाई कमान ने संगठन स्तर पर अपने सभी सांसदों के कामकाच को लेकर एक स्तरवे किया इन में कुछ सांसदों की उम्र ज्यादा बताई गई तो कुछ सांसद ऐसे निकले जिन से जनता और कारकरता दोनों ही नाराज है तो वहीं दूसरे तरफ कुछ ऐसे भी नेता मिले जो पिछली बार हारी हुई सीटों पर प्रत्याशी थे इन सभी नेताओं पर टिकेट कटने का खत्रामन रा रहा है हाला कि अभी यूपी में कितने सांसदों और नेताओं का टिकेट कटेगा अभी तैय नहीं हुआ है मगर सूतरों के मताबे कर शुरुआती फेज में 20 सांसदों को चिनहित कर लिया गया है जिनके टिकेट कार्ट कर पार्टी नए चेहरों को मौका दे सकती है ब्योरो रपोर्ट पंजाब केसरी टीवी करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद